दोस्तों, अगर आपने Learning licence बनवाया हुआ था और किसी भी कारण से आपका लाइसेंस परमानेंट में कन्वर्ट नहीं हो पाया और छह महीने बीत गए तो आपका लाइसेंस एक्सपायर हो जाएगा। अगर आपका लाइसेंस expired हो गया है तो आप लोग हमारी इस वीडियो को पूरा कंप्लीट देख लीजिएगा, क्योंकि इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि अगर आपका Learning licence Expire हो गया है तो किस तरीके से आप लोग फिर से अपने Learning licence को री इशू कर पाएँगे। तो दोस्तों, अभी तक से आपने हमारे इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक करके चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। दोस्तों, आपको सबसे पहले थोड़ा सा समझा देते हैं कि आखिर Learning licence Expire कब होता है, उसे परमानेंट में कन्वर्ट कब करवा सकते हैं। जैसे मान के चलिए आज एक अक्टूबर है, आज के डेट में आपका Learning licence इशू हो गया तो अगर आप लोग चाहें तो एक नवंबर को परमानेंट के लिए आवेदन कर सकते हैं और आपका परमानेंट में कन्वर्ट हो जाएगा। दोस्तों, एक महीना बाद यानी Learning licence आज इशू हो गया तो उसके इशू होने के एक महीना बाद आप लोग परमानेंट के लिए आवेदन कर पाएँगे। Learning licence की वैलिडिटी टोटल छह महीने की होती है। आपको एक महीने बाद यानी आपको टोटल पांच महीने का टाइम मिलता है परमानेंट में कन्वर्ट करवाने के लिए। एक महीने के अंदर में कन्वर्ट नहीं हो पाएगा, आप लोग आवेदन करेंगे तो होगा ही नहीं, एक महीना बाद ही आप लोग आवेदन कर पाएंगे।
दोस्तों सबसे पहले गूगल आपको ओपन कर लेना है, फिर इसके अंदर सर्च करना है परिवहन सेवा, ठीक है। परिवहन सेवा जैसे ही सर्च करेंगे सबसे ऊपर इसकी वेबसाइट आ जाएगी, इसे ओपन कर लेना है। चलिए वेबसाइट को ओपन होने देते हैं। अभी वेबसाइट ओपन हो गई। यहाँ पे online सर्विसेज में आना है, दूसरे नंबर पे driving licence रिलेटेड पे कर देना है क्लिक। जैसे ही क्लिक करेंगे फिर से एक नया पेज खुल जाएगा, ठीक है। यहाँ पे आपको अपने स्टेट को सेलेक्ट कर लेना है। भारत के अंदर जितने भी राज्य हैं दोस्तों सभी आ जाएंगे और सभी का प्रोसेस बिल्कुल सेम टू सेम है। तो चलिए हमने उत्तर प्रदेश को सेलेक्ट कर लिया। अब यहाँ पे क्या करना है, आपको इस तरह का इंटरफेस खुल जाएगा। यहाँ पे आना है learner licence में, ठीक है। उसके बाद से यहाँ पे पहले नंबर पे नए के लिए आवेदन कर सकते हैं, एक्सपायर के लिए यहाँ पे दूसरे नंबर पे है, ठीक है। Expired learner licence issue again, ठीक है। इस, इसके ऊपर आपको कर देना है क्लिक। फिर यहाँ पे आपको अपने एक्सपायर लाइसेंस नंबर को आपको फिलअप कर देना है। आपका जो पहले जो आपका Learning licence है उस पर आपको उसका नंबर मिल जाएगा। इसके अंदर डेट ऑफ बर्थ डालना है और सिंपल आपको सबमिट कर देना है, ठीक है। यहाँ पे हमने जो Learning licence Expire है नंबर फिलअप करके सबमिट कर दिया है, ठीक है।
अब फिर आपको यहाँ पे आपका नाम और आपके पापा का नाम नज़र आ जाएगा, फिर कंफर्म कर देना है। जैसे ही आप कंफर्म करेंगे उसके बाद से यहाँ पे लोडिंग लेगा। लोडिंग लेने के बाद यहाँ पे आपको सबमिट बाय आधार ऑथेंटिकेशन पे कर देना है क्लिक, ठीक है। इस पे आपको टिक करके उसके बाद से सबमिट कर देना है, फिर ओके करना है। फिर यहाँ पे आधार पे टिक करके फिर से यहाँ पे इसके अंदर आधार नंबर डालना है। उसके बाद से जनरेट ओटीपी पे कर देना है क्लिक। हमने जैसे ही जनरेट ओटीपी पे क्लिक किया, यहाँ पे ओटीपी सेंड कर दिया गया है। ओटीपी को इसके अंदर आपको फिलअप कर देना है, ठीक है। आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे ओटीपी चला गया होगा, ठीक है। इन तीनों पे टिक मार्क करके आपको सिंपल ऑथेंटिकेट पे कर देना है क्लिक। तो यहाँ पे दोस्तों ओटीपी चलिए हमने यहाँ पे फिलअप कर लिया। अब यहाँ पे ऑथेंटिकेट पे करते हैं क्लिक। उसके बाद से यहाँ पे आपका पूरा डिटेल्स नज़र आ जाएगा। आपको कुछ भी छेड़छाड़ नहीं करना है, बिल्कुल नीचे आ जाना है। आपको कुछ भी छेड़छाड़ नहीं करना है, कुछ भी एक्स्ट्रा फिलअप नहीं करना है, ठीक है। ध्यान दीजिएगा, ठीक। अब यहाँ पे आपको प्रोसीड पे कर देना है क्लिक। उसके बाद से यहाँ पे इस टाइप का ऑप्शन नज़र आ जाएगा। यहाँ पर भी आपको बिल्कुल ही छेड़छाड़ नहीं करना है, सीधे नीचे आना है, ठीक है। चलिए यहाँ पे नीचे आते हैं। यहाँ पे आप लोग कुछ भी छेड़छाड़ कर भी नहीं पाएंगे, ठीक है। यहाँ पे टोटल नज़र आ जाएगा। यहाँ पे टू व्हीलर फोर व्हीलर दोनों के लिए हमने आवेदन किया हुआ था, तो यहाँ पे आपको टिक करके यहाँ पे इस पे क्लिक करेंगे तो वहाँ पे चला जाएगा, ठीक है। चलिए यहाँ पे सिंपल हमने यहाँ पे मोटरसाइकिल को टिक किया, इस पे क्लिक किया, देखिए इधर आ गया, ठीक है। इसी तरीके से लाइट मोटर पर भी क्लिक करके हमने यहाँ पे इधर कर लिया, ठीक है। उसके बाद से अब क्या करना है दोस्तों, यहाँ पे self declaration form number one को आपको सेलेक्ट करना है। इसके ऊपर जैसे ही आप क्लिक करेंगे उसके बाद से यहाँ पे इस टाइप का इंटरफेस नज़र आ जाएगा। फिर आपको पहले वाले को नो करना है, दूसरे वालों को, वाले को आपको यस करना है, बाकी सभी को नो कर देना है, ठीक है। यहाँ पे अगर आप लोग पढ़ना चाहें तो पढ़ भी लीजिएगा, लेकिन इस तरीके से आप लोग कर दीजिएगा, ठीक है। उसके बाद से इस पर टिक करके सबमिट कर देना है। चलिए ओके कर देते हैं। ओके करने के बाद यहाँ पे हमारा जो डिक्लेरेशन फॉर्म है सबमिट हो गया। चलिए इसे काट देते हैं। अब यहाँ पे सिंपल आपको सबमिट कर देना है। उसके बाद से अब ओके करना है, फिर से अगेन यहाँ पे ओके कर देना है। फिर यहाँ पे देखिए आप जैसे ही ओके करेंगे आपको यहाँ पे एप्लीकेशन नंबर मिल जाएगा। एप्लीकेशन नंबर को आप लोग लिख करके कहीं रख लीजिएगा, आपके नंबर पर भी एप्लीकेशन नंबर एसएमएस द्वारा आ जाएगा तुरंत ही, ठीक है। यहाँ पे टू व्हीलर फोर व्हीलर दोनों दिखा रहा है। अब चलिए यहाँ पे नेक्स्ट कर देते हैं।
उसके बाद से यहाँ पे आपका एप्लीकेशन नंबर ऑटोमेटिक और डेट ऑफ बर्थ दोनों फिलअप हुआ मिल जाएगा। सिंपल आपको कैप्चा कोड फिलअप कर देना है। कैप्चा कोड फिलअप करने के बाद सिंपल आपको सबमिट कर देना है। हमने कैप्चा कोड फिलअप कर दिया। जैसे ही आप लोग सबमिट करेंगे फिर अगला स्टेप खुल करके आ जाएगा। टोटल दोस्तों इसके अंदर तीन स्टेप दिए जाएंगे, ठीक है। अगला स्टेप खुल करके आगे आपको नीचे आना है। देखिए यहाँ पे हमारा जो पहला स्टेप है सक्सेसफुली कंप्लीट हो गया है, ठीक है। दूसरे स्टेप में हमें बस अपने डॉक्यूमेंट्स को अपलोड करने हैं और तीसरा जो स्टेप है इसके अंदर आपको पेमेंट कर देना है, बस हमारा काम खत्म हो जाएगा, ठीक है। अब चलिए यहाँ पे सिंपल प्रोसीड कर देते हैं। डॉक्यूमेंट में आप लोग केवल अपने Learning licence को ही अपलोड करना है, ठीक है, आपको और कोई भी डॉक्यूमेंट नहीं लगेगा, ठीक है। यहाँ पे फिर अगला स्टेप आएगा खुल करके, तो इस पर आपको टिक करके ओके कर देना है। जैसे ही ओके करेंगे आपको जो डॉक्यूमेंट अपलोड वाला ऑप्शन है यहाँ पे मिल जाएगा, ठीक है। अब आपको यहाँ पे क्या करना है, देखिए यहाँ पे आपको सबसे पहले डॉक्यूमेंट्स पे करना है क्लिक। यहाँ पे Learning licence का केवल एक ऑप्शन नज़र आएगा, टिक कर दीजिएगा, ठीक है। इस पर ओके करेंगे। प्रूफ के अंदर भी आपको learner licence को सेलेक्ट कर लेना है, ठीक है। और यहाँ पे और यहाँ पे देखिए जो ऑप्शन यहाँ पे नज़र आ रहा है इन सभी को आपको छोड़ देना है, कुछ भी फिलअप नहीं करना है, ठीक है। यहाँ पे सिंपल चूज फाइल पे क्लिक करके आपको अपने Learning licence के पीडीएफ को इसके अंदर सेलेक्ट कर लेना है, ठीक है। यहाँ पे हमने सेलेक्ट कर लिया है। अब सिंपल यहाँ अपलोड पे कर देते हैं क्लिक। जैसे ही अपलोड पे करेंगे क्लिक, यहाँ पे अपलोड होते ही यहाँ पे व्यू का ऑप्शन नज़र आ जाएगा। व्यू के ऑप्शन पे क्लिक करके आप लोग देख लीजिएगा कि आपने जो Learning licence लगाया है वो सही है ना, कोई दूसरा फॉर्म तो नहीं अपलोड हो गया, ठीक है। बढ़िया से आपको देख लेना है, ठीक है। यहाँ पे हमने जो लगाया है वो Learning licence बिल्कुल सही है। अब चलिए यहाँ पे सिंपल कंफर्म कर देते हैं। कंफर्म होते ही यहाँ पे देखिए all document are uploaded successfully लिख करके आ गया। अब हमें कुछ भी अपलोड नहीं करना है, ठीक है। सिंपल बस हमें अब यहाँ से नेक्स्ट कर देना है। नेक्स्ट करेंगे तो अगला स्टेप खुल करके आ जाएगा जिसके अंदर आपको पेमेंट करना है, ठीक है। यहाँ पे देखिए आपको फिर से कैप्चा कोड एंटर करना है, same to same captcha code enter करने के बाद सिंपल आपको सबमिट कर देना है, ठीक। यहाँ पे application number, date of birth automatic fill up हुआ मिल जाएगा, ठीक। चलिए हमने सबमिट कर दिया है। सबमिट होते ही यहाँ पे अब आपको नीचे आना है, अब फिर से आपको प्रोसीड कर देना है, ठीक है। अब इस बार हम पेमेंट करने वाले हैं, ठीक है। चलिए यहाँ पे प्रोसीड कर देते हैं। प्रोसीड होते ही यहाँ पे देखिए फिर से आपको यहाँ पे बैंक गेटवे को आपको स्टेट बैंक ऑफ इंडिया को सेलेक्ट कर लेना है और ये कैप्चा कोड को इसके अंदर फिलअप करके पे नाउ पे कर देना है क्लिक। चलिए captcha code same to same fill up कर लेते हैं।
कैप्चा कोड हमने फिलअप कर दिया। अब यहाँ पे सिंपल पे नाउ पे करते हैं क्लिक। अब सीधे आपको यहाँ पे I agree वाले ऑप्शन पे टिक करके प्रोसीड फॉर पेमेंट पे कर देना है क्लिक। टोटल तीन सौ रुपये का पेमेंट लगने वाला है। चलिए प्रोसीड फॉर पेमेंट पे कर देते हैं क्लिक। अब यहाँ पे रीडायरेक्ट करके पेमेंट गेटवे पे लेकर के जा रहा है, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए दोस्तों, अगर आप लोग नेट बैंकिंग से पेमेंट करना चाहते हैं स्टेट बैंक के, तो इस वाले ऑप्शन को सेलेक्ट करके पेमेंट कर सकते हैं। अदर किसी नेट बैंकिंग से यहाँ से पेमेंट होगा। अगर आप लोग एटीएम कार्ड से पेमेंट करना चाहते हैं स्टेट बैंक के, तो यहाँ से होगा। अदर किसी बैंक का एटीएम कार्ड है तो यहाँ से पेमेंट होगा। अगर क्रेडिट कार्ड है तो आप लोग यहाँ से पेमेंट कर पाएंगे, ठीक है। जैसे हम पेमेंट करने वाले हैं स्टेट बैंक के डेबिट कार्ड से, एटीएम से, इस पर करते हैं क्लिक। इस पर क्लिक करेंगे, उसके बाद से ऑप्शन खुल करके आ जाएगा। सिंपल आपको कंफर्म कर देना है और फिर से आपको एक बार कंफर्म कर देना है, ठीक है। जैसे ही आप लोग दो बार कंफर्म कर देंगे, उसके बाद से अगला ऑप्शन खुल करके आ जाएगा। हमें अपने डेबिट कार्ड का इसके अंदर पूरा डिटेल्स फिलअप करके पेमेंट कर देना है। दोस्तों पेमेंट कंप्लीट होते ही आपको पेमेंट रिसिप्ट मिलेगा।
आपको पेमेंट रिसिप्ट को सेव करके रख लेना है। फिर आपको एक से दो दिन वेट करना है स्क्रूटनी कंप्लीट होने के लिए। स्क्रूटनी कंप्लीट होते ही आप लोगों का लाइसेंस इशू हो जाएगा। फिर से आप लोग अपने Learning licence को डाउनलोड कर पाएंगे।
दोस्तों आज चार दिन हो गए हैं। अब चलिए देखते हैं लाइसेंस इशू हुआ या नहीं। यहाँ पे online सर्विसेज में driving licence रिलेटेड सर्विस पे क्लिक करके हमें उत्तर प्रदेश को सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद से यहाँ पे एप्लीकेशन स्टेटस पे करना है क्लिक। यहाँ पे आपको अपना एप्लीकेशन नंबर और date of birth fill up करके यहाँ पे एप्लीकेशन नंबर चलिए हम फिलअप कर देते हैं। इसके अंदर आपको अपना डेट ऑफ बर्थ डाल देना है, ठीक है, जो भी आपका डेट ऑफ बर्थ है। और ये कैप्चर कोड यहाँ पे सेम टू सेम जो कैप्चर कोड जिस तरीके से आप लोग देख पा रहे हैं बिल्कुल सेम टू सेम एंटर कर देना है, तो आपको स्टेटस यहाँ नज़र आ जाएगा। चलिए सबमिट करते हैं। सबमिट करने के बाद यहाँ पे दोस्तों देखिए, यहाँ पे सक्सेसफुली यहाँ पे देखिए हमें लाइसेंस नंबर भी दिखा रहा है, यानी हमारा लाइसेंस दोस्तों इशू हो गया, इसलिए यहाँ पे लाइसेंस नंबर शो हो रहा है, ठीक है। यहाँ पे एप्लीकेशन डेट भी आप हमें देखने को मिल रहा है। चलिए नीचे आते हैं, दिखा देते हैं आपको। यहाँ पे जिस दिन हमने फॉर्म को फिलअप किया था यहाँ पे डेट दिखा रहा है, ठीक है, तीन दस दो हज़ार तेईस। उसके बाद से डॉक्यूमेंट भी हमने सेम डेट में अपलोड कर दिया, फोटो एंड सिग्नेचर भी तीन दस को ही अपलोड कर दिया। रहा बात पेमेंट का, तो पेमेंट हमने तीन दिन बाद किया छः दस दो हज़ार तेईस को, ठीक है। यहाँ पे देख लीजिए छः दस दो हज़ार तेईस को हमने पेमेंट कंप्लीट किया। और जो स्लॉट है एल एल का, वो स्लॉट बुक करने की ज़रूरत ही नहीं है, आपको विजिट करने की ज़रूरत ही नहीं है। यहाँ पे स्क्रूटनी देखिए, यहाँ से आरटीओ से स्क्रूटनी हमारा छः दस दो हज़ार तेईस को ही कंप्लीट हो गया, यानी उसी दिन जिस दिन हमने पेमेंट किया उसी दिन स्क्रूटनी हो गया। और यहाँ पे हमारा लाइसेंस जो है अगले दिन ही यानी सात तारीख को ही अप्रूव हो गया, ठीक है, इशू हो गया, ठीक।
यहाँ पे देखिए सात तारीख को, यहाँ पे सात दस दो हज़ार तेईस को हमारा लाइसेंस एक दिन बाद ही इशू हो गया। रहा बात प्रिंट का, तो प्रिंट हमने आज किया है यहाँ पे ग्यारह दस दो हज़ार तेईस को। देखिए ये रहा लाइसेंस, ठीक है। तो दोस्तों अगर आपका कोई क्वेश्चन है तो कमेंट करके पूछ लीजिएगा। Thank you.